हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, मैं अलग अलग तरीके से आपको बताने को प्रयास करता हूं कि आप नेचुरल तरीके से यानी प्राकृतिक तरीके से जी सकते हो, दवाई के बिना भी जिंदगी आप आगे बढ़ा सकते हो जिसमें बीमारी का नामो निशान नहीं है। दोस्तों, इसी क्रम में आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने जोड़ों को सही सलामत रख सकते हो बिना दवाई के, बिना इंजेक्शन के, बिना अस्पताल जाए। ऑस्टियोआर्थराइटिस, रिमाटॉइड आर्थराइटिस, गाउट की समस्या और ख़ास करके मांसपेशी में जिन्हें बहुत तकलीफ होती है और कमर दर्द, घुटना दर्द, गर्दन दर्द से नियमित पीड़ित रह के पेन किलर खाते हैं, उनके लिए दोस्तों रामबाण उपाय है। दोस्तों, इसी क्रम में मैं आज एक ऐसी खोज आपके लिए लेकर आया हूं जिसे आप अगर नियमित इस्तेमाल में लाते हो, अपने डाइट के साथ ऐड कर लेते हो, तो देखोगे आपका जिंदगी में दोस्तों चार चांद लग जाएगी। क्या है दोस्तों, हो सकता है कई लोग इसका नाम जानते भी होंगे, कई लोग इस्तेमाल करते भी होंगे, मगर उसका थेरापेटिकल प्रयोग मैं आपको बताऊंगा। नाम है दोस्तों मखाना, जिसे लोटस सीड भी दोस्तों कहा जाता है, फोक्स नट भी इसको कई लोग कहते हैं और प्रिकली लिली आदि के नाम से भी ये जाना जाता है। देश में 80% मखाना की खेती जो है दोस्तों बिहार के मिथिलांचल क्षेत्र में दोस्तों होती है। मखाने को तालाब, झील जैसे शांत पानी पर उगाया जाता है। पानी में खेती होने की वजह से इसमें कोई केमिकल फर्टिलाइजर का उपयोग नहीं होता है, इसलिए यह पूरी तरह से ऑर्गेनिक फूड है दोस्तों। ये बात को दिमाग के अंदर आप डाल दीजिए। और थोड़ा सा और जानकारी देता हूं, क्योंकि इतना काम की चीज है, इतना आपके लिए फायदे का चीज है, इसके बारे में थोड़ा नॉलेज रखना दोस्तों अच्छी बात है। कब होती है दोस्तों इसकी खेती? मखाना के बीज दिसंबर से जनवरी के बीच में दोस्तों बोए जाते हैं। अप्रैल के महीने में पौधे में फूल उगने लगते हैं और जुलाई के महीने में फूल पानी के सतह पर तैरने लगता है। मखाने का फूल काफी कांटेदार होते हैं, इसलिए बाद में यह पानी के नीचे जाकर बैठ जाते हैं। लगभग एक से दो महीने के अंदर सारे कांटे गल जाते हैं। इसके बाद किसान सितंबर से अक्टूबर के महीने में मखाने के फूल को इकट्ठा कर लेते हैं।
इसके बाद इसके बीज को तेज धूप में दोस्तों सुखाया जाता है। इतना ही नहीं, इसके बीजों को ग्रेडिंग भी इन्हीं के साइज के अनुसार दोस्तों किया जाता है। मखाने की खेती भारत के अलावा चीन, रूस, जापान और कोरिया में भी दोस्तों होती है। इतना ही नहीं, मणिपुर में इसके जड़कंद और डंठल की सब्जी भी दोस्तों बनाई जाती है। दोस्तों मखाना इतना औषधीय गुण से भरा है, आप सोच के भी हैरान रहोगे। इसमें protein, antioxidants, vitamin, calcium, minerals और कई प्रकार के दोस्तों पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो शरीर के लिए दोस्तों बहुत ही फायदेमंद है, क्योंकि हमारा शरीर ऐसे भी पोषक तत्वों की कमी की वजह से बहुत सारी बीमारी को दोस्तों झेलता रहता है और जितना वो हमें हेल्प करना चाहिए उतना हेल्प नहीं कर पाता है। चाहे वो विटामिन डी थ्री की कमी हो, चाहे कैल्शियम की कमी हो, चाहे बी ट्वेल्व की दोस्तों कमी हो, या अनेक खनिज पदार्थ की हमारे शरीर में कमी होती है, क्योंकि हमारी जिंदगी बैठे बैठे ही निकल जाती है। कोई कंप्यूटर के सामने बैठ के जिंदगी निकाल लेता है, कोई अपना ऑफिस में काम करते हुए जिंदगी निकाल लेता है। तो हमारा बैठने का जिंदगी अब हो गया, हमारा शरीर जो है कम इस्तेमाल हो रहा है, दिमाग ज्यादा इस्तेमाल हो रहा है। इसलिए हमारा जो हार्ट है, हमारा जो दिल है, उसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर बनती है, किडनी में प्रेशर बनती है, आपका लंग्स, लीवर पे प्रेशर बनती है, जोड़ों का इस्तेमाल नहीं हो पाता है, हड्डियों का इस्तेमाल नहीं हो पाता है, आपका मांसपेशियों का इस्तेमाल नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से we are suffering more and more. दोस्तों मगर ये जो रामबाण उपाय आज आपको बता रहा हूं, इसका अगर सही ढंग से इस्तेमाल करोगे दोस्तों, आपका जोड़ भी ठीक हो जाएगा, हार्ट भी तंदुरुस्त हो जाएगा, लंग्स अच्छा रहेगा, लीवर बढ़िया काम करेगा, दिमाग के अंदर दोस्तों इतनी ऊर्जा आ जाएगी कि छोटे बच्चों से लेके बड़े तक सबका दोस्तों फायदा ही फायदा होगा। तो मैं एक दो तीन करके ऐसे आपको अलग-अलग प्रयोग इसका बताता हूं और अलग-अलग फायदा भी दोस्तों बताता हूं। इस्तेमाल करिए और सेहतमंद रहिए, दवाई से दूर रहिए, यही मेरी इच्छा है। यही सारी बातें मैं अपनी किताब my health in my hand ढाई हजार टिप्स के साथ दोस्तों लिख रखा हूं। 600 पेज का किताब, ढाई किलो वजन, इतना बढ़िया किताब है दोस्तों। इसको आप ऑनलाइन अमेजन से मंगाएं, घर में घर में हेल्थ गाइड की तरह दोस्तों इसको रखें, जिसका इस्तेमाल करके आप एक्यूप्रेशर अपने आप को दें, आयुर्वेद का घर में उपचार करें, जिससे स्वयं अपने डॉक्टर आप बन सकें। इतना अगर आप कर लोगे दोस्तों, आपका परिवार बीमारी से महफूज रहेगा। बार बार door knocking of different doctor से आने, डॉक्टरों के पास चक्कर लगाना आपको नहीं पड़ेगा। इसलिए ये वीडियो जैसे समाप्त होता है, आप तुरंत ऑर्डर करें, ऑनलाइन अमेजन से इस किताब को मंगाएं। इंटरनेशनल किताब है दोस्तों, बहुत फायदे का है। जो रखे उनको फायदा हो रहा है, जो नहीं रखे हो दोस्तों उसको तुरंत मंगाओ। आगे बढ़ते हैं, इस वीडियो का पूरा लाभ उठाइए दोस्तों और अपने जीवन में इसको अमल में लाइए। दोस्तों मखाने खाने से आपका पाचन क्रिया दोस्तों बढ़िया हो जाता है, पाचन क्रिया में जो समस्या है वो ठीक हो जाता है। एसिडिटी, गैस्ट्राइटिस, कंस्टिपेशन वगैरह जिनको लगातार रहता है वो इसका इस्तेमाल कम से कम सुबह चार पांच आपको लेना ही चाहिए। मखाने का नियमित सेवन दिमागी तनाव को दोस्तों कम करता है, यानी स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन दोस्तों आपका कम होता है। मखाने का रोजाना सेवन जोड़ों के दर्द को दोस्तों दूर करने में मदद करता है।
इसके सेवन से किडनी भी दोस्तों हेल्दी होता है, मजबूत होता है। इसमें मीठे की मात्रा दोस्तों बहुत ही कम होते हैं, इसलिए यह वजन कम करने में यानी वेट लॉस के लिए बहुत फायदेमंद है। मखाने के सेवन से ब्लड प्रेशर का लेवल दोस्तों नियंत्रित रहता है। मखाने में एंटी एजिंग तत्व दोस्तों पाया जाता है, जो तत्व आपको जवान रखने में दोस्तों काफी मददगार साबित होता है। याद रखो, ऐसी तत्व बहुत कम नेचुरल चीजों में होती है जो मखाने में पाया जाता है। अगर आप दोस्तों जल्द से जल्द मधुमेह को खत्म करना चाहते हो, यानी शुगर पेशेंट अगर आप हो, तो आप इसका प्रयोग सुबह खाली पेट चार या पांच मात्रा में शुरू कर लीजिए और लगातार इसका प्रयोग करिए, कोई नुकसान नहीं है दोस्तों। इसके सेवन से शरीर में इंसुलिन बनने लग जाता है और शुगर की मात्रा दोस्तों कम होने लगती है। फिर धीरे धीरे शुगर की बीमारी जो है वो दोस्तों बिल्कुल खत्म हो जाती है। मखाने में दोस्तों कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसका सेवन जोड़ों की दर्द, गठिया जैसे बीमारी में बहुत ही लाभदायक होता है। कई लोगों पे हमने भी इसका प्रयोग करा के देखे हैं कि उनका जो जोड़ों का दर्द है 50-60% कम हो जाता है महीने डेढ़ महीने के अंदर। अलोंग विथ अदर थेरापी जो मैंने एक्यूप्रेशर बताता हूं, अदर होम ट्रीटमेंट बताता हूं, उसके साथ साथ आप इसका सेवन अगर शुरू कर लोगे तो दोस्तों चार चांद लग जाएगी आपकी समस्या को दूर होने में। जैसे पहले आपको बताया, पाचन में दोस्तों सुधार होता है। मखाना में जैसे एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर पाया जाता है, लोगों को ये आसानी से पच जाता है। इसके अलावा मखाने में एस्ट्रोजन गुण दोस्तों पाया जाता है, जो आपको दस्त से राहत दिलाता है और भूख को सुधार करता है। यह स्पेशली दोस्तों स्प्लीन को डिटॉक्सिफाइड करने में मदद करता है, जिसके कारण शरीर जब डिटॉक्सिफाइड हो जाता है तो किडनी के ऊपर दोस्तों कम प्रेशर बनती है, किडनी हेल्दी रहने लगता है। इसलिए दोस्तों मैं आपको सलाह यही दूंगा, कम से कम चार पांच के मात्रा में आप इसका इस्तेमाल जरूर करें। अगर दोस्तों आपको अनिद्रा की बीमारी है यानी इंसोमिनिया है, आप इससे बहुत सालों से परेशान हो, दवाई लेके भी आपको नींद प्रॉपरली नहीं आती है, तो दोस्तों एक अचूक उपाय बताता हूं। रात में डिनर के आधे घंटे के बाद आपको लेना है एक ग्लास गुनगुना दूध। इसमें आपको मिलानी है पांच से छह मखाने, उसको आपको डिप करके रखना है बस तीन से चार मिनट। उसके बाद उस दूध को पी लेनी है और मखाने को खा लेनी है। ऐसा अगर एक से डेढ़ महीना तक आप करते जाओगे तो आप देखोगे धीरे धीरे नेचुरल तरीके से आपकी नींद की समस्या दोस्तों दूर हो रही है। आपका दिमाग जो है वो शांत होकर सो जा रहा है, आपका शरीर जो है रात को अच्छे से रिपेयरिंग हो पा रही है, जिसके कारण सुबह जब आंखें खुलती है तो आपको थकान नहीं होती है, आपके उंगलियों में जोड़ों में दर्द नहीं रहती है, आप आराम से घूम पा रहे हो, चल पा रहे हो सुबह उठ के। तो एक बार इसका भी ट्रायल करिएगा, इसको भी दोस्तों ट्राई करिएगा और आप देखिएगा इसका रिजल्ट आपको आने लगेगा, जिससे आपकी दोस्तों कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगी।
दूसरी उपाय जो दोस्तों आपको बताने जा रहा हूं, मखाने का हमेशा नेचुरल तरीके से ही इस्तेमाल करें। इसको बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह में दोस्तों फ्राई ना करें। आप कई वीडियो में देखते होंगे कि अलग-अलग तेल में इसको डीप फ्राई भी लोग कर लेते हैं। नहीं, मैं आपको सलाह दूंगा इसको धूप में अच्छे से सुखा के कांच के एयर टाइट बॉटल में रखें और उसका इस्तेमाल करें। अगर आपको टेस्ट ही चाहिए तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा हल्के आंच में फ्राई पैन में आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करके इसको थोड़ा बहुत आप फ्राई कर सकते हो। मगर अभी भी कहता हूं आप नेचुरली इसका इस्तेमाल करें जिससे इसका 100 को 100% लाभ आपको दोस्तों हो सके, क्योंकि इसके अंदर जो खनिज होती है, पोटेशियम होती है, मैग्नीशियम होती है, जिंक होती है, वो आपके शरीर के लिए चाहिए। इसलिए इसको दोस्तों फ्राई नहीं करनी है। सीधे सुबह जैसे थोड़ा सा आप गुनगुना पानी लें, उसके अंदर डिप करें 3-4 मिनट, उसके बाद चम्मच में निकालें, आप खा लें और पानी पी लें, या दूध में डालें 2-4 मिनट गुनगुने दूध में, उसके बाद वो थोड़ा सा नरम हो जाए, उसको आप चबा के खा लें और दूध पी लें। इस तरीके से दोस्तों इसका इस्तेमाल आप करोगे तो आपको बहुत लाभ होगा। आपका ब्लड प्रेशर भी दोस्तों कम रहेगा। ये जो आपका हाई ब्लड प्रेशर है वो दोस्तों नॉर्मल हो जाएगा। जो दवाई खा खा के थक चुके हो वो इसको जरूर ट्राई करिए। एक शोध के मुताबिक नियमित रूप से मखाने का सेवन करने से यौन रोगियों के लिए भी दोस्तों बहुत लाभ होती है। मखाने के सेवन से जहां पुरुषों का जो सेक्सुअल ताकत है, उनकी जो इच्छा है, इसमें वृद्धि होती है। इम्पोटेंसी की प्रॉब्लम है वो ठीक होती है। महिलाओं में दोस्तों बांझपन की जो समस्या है उसमें भी दोस्तों फायदा होता है। तो इसलिए इसका नियमित सेवन करें। जिन गर्भवती महिलाएं बच्चा होने के बाद उनकी पूरा मिल्क सिक्रेशन प्रॉपर नहीं हो पाता दोस्तों, उनके लिए भी ये बहुत लाभकारी है। मगर 5-6 के मात्रा में आप शुरू करें, बहुत ज़्यादा दोस्तों आपको खाने की ज़रूरत नहीं है। इतना भी आप अगर लॉन्ग टर्म में खाते हो 2-3 महीना तो आपको दोस्तों लाभ हो जाती है। मखाने का अगर रोजाना दोस्तों इस्तेमाल करते हो, आपके चेहरे में खूबसूरती भी दोस्तों बढ़ता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा बहुत है, इसलिए ये त्वचा के साथ साथ आपके चेहरे में ग्लो लाता है, आपके अंदर ब्यूटी निखारता है दोस्तों। तो उस लिहाज से भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो। स्किन की बीमारी जिनको है, स्किन की एलर्जी हमेशा रहती है, पिंपल्स होती है, पिगमेंटेशन की समस्या रहती है, वो भी दोस्तों इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका लाभ उनको डेफिनेटली होगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों, सुबह नाश्ते के पहले आप इस तरीके से जो बताया हूं इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर सुबह नाश्ते के साथ आप 4-5 मखाने को लेके खा सकते हो। मगर खाली पेट अगर सुबह लेते हो तो सबसे ज़्यादा दोस्तों आपको लाभ होगी। रात में जैसे आपको बताया, अगर दूध के साथ आप लेते हो या गर्म पानी के साथ लेते हो तो आपको नींद अच्छा होगा और आपको सुबह खुलकर पेट भी साफ होगा। तो इस तरीके से दोस्तों इसका भरपूर इस्तेमाल करें। ये एक अच्छी वीडियो आपके लिए मैंने लेकर आया था। उम्मीद करता हूँ अपने आप को स्ट्रेस फ्री रखोगे, एंग्जाइटी फ्री रखोगे और अच्छी अच्छी किताब पढ़ोगे, चाहे मेरी किताब हो my health in my hand, सबका लाभ आपको दोस्तों मिलेगा। क्योंकि ये जो भाग दौड़ भरी जिंदगी है उसमें अच्छी जिंदगी कोसों दूर दोस्तों चला गया है। क्वालिटी लाइफ दोस्तों है ही नहीं। क्वालिटी लाइफ लाने के लिए कुछ समय पढ़ाई में दोस्तों इस्तेमाल करें और चलना, घूमना, एक घंटे में पानी पीना, ये सब की आदत मैं जैसे बताता हूँ वो करो, पौधा जरूर लगाओ दोस्तों। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।